केंद्रीय मंत्री anurag thakur कैबिनेट ब्रीफिंग कर रहे हैं, यानी कि कैबिनेट में क्या-क्या फैसले लिए गए उस पर बोल रहे हैं, क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए जरा।
सत्तर वर्षों में किसी भारत के प्रधानमंत्री को दूसरी बार यूएस कांग्रेस को संबोधित करने का अवसर मिला और जो सामने से उनके भाषण के दौरान एक नहीं अनेकों बार स्टैंडिंग ओवेशन हो, तालियाँ बजाकर अभिनंदन हो, और दौरे की शुरुआत ही जहाँ एक और 135 से ज्यादा देशों के प्रतिभागिता के साथ उनके अधिकारियों के प्रतिनिधियों के द्वारा योग दिवस पर शामिल होकर एक नेशनल अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया गया, गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी आया। यह अपने आप में दिखाता है योग की स्वीकार्यता भी कैसे हुई, भारत के नेतृत्व की भी स्वीकार्यता पूरी दुनिया भर में। ज्यादातर देखा जाए तो स्टेट विजिट की भी अगर किसी की हो तो मुश्किल से एक दिन या कुछ प्रोग्राम्स में ही यूएस के राष्ट्रपति रहते हैं। यहां तो तीनों दिन किसी ना किसी रूप में यूएस के राष्ट्रपति भी साथ में रहे। और यही नहीं, जो दुनिया की बड़ी से बड़ी कंपनीज के सीईओज भी उनसे अलग-अलग बैठकों में जुड़े और भारत में निवेश करने के लिए सारी जानकारी आपके सामने है। ये सब मैं इसलिए रख रहा हूं आज बात कि कैबिनेट के हमारे सभी साथियों ने जहां एक और प्रधानमंत्री जी को बधाई दी, उनका आभार भी प्रकट किया कि जो नेतृत्व उन्होंने देश को दिया है, आज भारत की ओर दुनिया बड़ी उम्मीद के साथ देख रही है। अब जो निर्णय हमने आज की बैठक में हुए उसमें पहला अगर मैं कहूं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सदा अन्नदाताओं के पक्ष में रहे, तभी तो कृषि मंत्रालय के साथ किसान कल्याण मंत्रालय भी इसका नाम रखा गया और किसानों को लेके प्राथमिकताएँ भी दी गई, निर्णय भी किए गए और आज भी गन्ना किसानों को उचित मूल्य मिले तो पहली अक्टूबर 2023 से 30 सितंबर 2024 तक की अवधि में चीनी मिलों के द्वारा गन्ने किसानों को उचित मूल्य मिले, उसमें बढ़ोतरी की गई है। आज तक का सबसे ज्यादा जो दाम है 315 रुपए प्रति क्विंटल मूल्य उसको निर्धारित किया गया है। ये गन्ने के मूल्य का भुगतान चीनी मिलों द्वारा सीधे तौर पर किसानों को किया जाएगा और ये कृषि लागत और मूल्य आयोग सीएसीपी इसके द्वारा पहले स्टेट से, स्टेक होल्डर से, सबसे इनके सुझाव और रिकमेंडेशन लेने के बाद गन्ने की उत्पादन लागत व अन्य बाय प्रोडक्ट जैसे कि गुड़, गन्ने की खोई इत्यादि की बिक्री से प्राप्त होने वाली राशि, इन सबको उचित प्रॉफिट मार्जिन जैसे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए तय किया जाता है। पिछले साल ये 305 था, इस साल 315 किया गया है। लेकिन अगर आप पुराने आंकड़ों को देखेंगे तो 2013-14 में 210 रुपए प्रति क्विंटल इसका रेट था, जो आज बढ़कर 315 रुपए प्रति क्विंटल हुआ है। 2013-14 में कुल प्रोक्योरमेंट हुई थी तो सत्तावन हजार एक सौ चार करोड़ रुपए की हुई थी, जबकि 2022-23 में ये एक लाख तेरह हजार करोड़ के लगभग हुई। अगर मैं यूपीए के कालखंड की बात करूं, अगर 2004 से 14 की, तो कुल मिलाकर दो लाख इकहत्तर हजार दो सौ चार करोड़ रुपए की खरीद हुई, वैल्यू जो है उसकी, और 2014 से 2023 तक सात लाख छियालीस हजार छियासठ करोड़ रुपए खरीद में हुए। आपको याद होगा उस समय के अगर परिदृश्य आप देखें, गन्ना किसानों को सड़कों पर रोक लगानी पड़ती थी, नेशनल हाईवे जाम रहते थे, पैसों का भुगतान नहीं होता था। लेकिन आप पिछले कुछ सालों का अगर देखेंगे, पूरा भुगतान किसानों को किया गया है। अगर मैं पिछले पांच छह सालों की बात करूं तो 99.8 परसेंट, 99.7 परसेंट इस तरह से भुगतान हुआ है और जो बैकलॉग था वो भी क्लियर किया गया। इसका सबसे बड़ा अगर आप उदाहरण देखें तो कहां फर्क पड़ा है।